गरीबी किसी को रोक नहीं सकता है। उसमें हौसला था, जुनून था, इतना आगे बढ़े, ये सोचे नहीं थे कि मेरे सपोर्ट में इतने लोग खड़े होंगे। बस कुछ करना है ये था। पर अब इतने सारे लोग को देख के बहुत खुशी हो रहा और सबको थैंक यू. ऐसा नहीं है कोई बात नहीं, पर मेरे साथ खड़ा रहे तो ओलंपिक भी मेडल ले आएँगे फिर।
कि जो भी हमारा ये झारखंड में हो हमारे समाज से जो जो अभी उभर रहे हैं जो अपने हम कुछ मुकाम पा रहे हैं वो अगर उनका आर्थिक स्थिति खराब है तो हम उसको इस संस्था के द्वारा सहयोग कर सकें।
कुछ मदद तो हो जातो एकर से पूर्णिमा कर नहीं?
हाँ हाँ तो ज़रूर हो तो सब धीरे धीरे हो तो मदद।
हम्म। हम्म हम्म। का कहबे जे मने आ है मदद दे है उमन ले का कहबे?
का कहबै बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत दुख की बात है। यहाँ तो सरकार को ध्यान देना चाहिए लेकिन ध्यान नहीं दे पा रहे हैं।
हम्म।
ऐसे ऐसे बच्चों को तो आवश्यकता है कि आगे उभार के लाए लेकिन पता नहीं क्यों यहाँ की सरकार यहाँ के बच्चों को ध्यान नहीं दे पा रही है। और सबसे पहली बात तो मैं बताना चाहूँगा कि यहाँ से गरीबी में भी और वो यहाँ से झारखंड का भी और यहाँ देश का भी नाम रोशन कर रही है।
हम्म।
और इसके लिए मैं तो पूर्णिमा को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ और आगे इसी तरह बढ़ते रहे।
तो हम लोग चाहेंगे कि ये उड़ान भरते रहे और झारखंड का नाम रोशन करते रहे और यहाँ के जो भी है झारखंड वासियों को इसी सब इसी तरह अच्छा संदेश देते रहे और बच्चे लोगों को प्रेरणा के रूप में ये रोल मॉडल रहेगी।
तो इनके लिए हम लोग बहुत शुभकामनाएँ देते हैं कि इसी तरह के से खेलते रहे, इस तरह से प्रतियोगिता में विजय हासिल करते रहे।
अब इस वक्त हम पूर्णिमा लिंडा के राजधानी रांची के कांके स्थित घर पर आए हैं। पूर्णिमा लिंडा को आप जानते हैं। इसी चैनल पे हमने पूर्णिमा लिंडा की कहानी दिखाई थी। पूर्णिमा लिंडा वुशु की खिलाड़ी हैं। मॉस्को में चल रहे स्टार इंटरनेशनल वुशु प्रतियोगिता में कांस्य पदक जीता था और जीतने के बाद जब हम यहाँ आए तो उनके संघर्ष की कहानी को हमने आपको दिखाया था और इस संघर्ष की कहानी को बाकायदा आपने बहुत सराहा, बहुत शेयर किया, बहुत लाइक किया और इस वीडियो को देख के बहुत से मदद के हाथ आज पूर्णिमा लिंडा के घर तक पहुँचे हैं। कुछ लोग आए हैं पूर्णिमा लिंडा को मदद करने, आर्थिक रूप से मदद करने, क्योंकि हमने उसमें दिखाया था कि पूर्णिमा की तलवार भी टूट गई है, नया तलवार लेना है। तो से सेवा संस्था करके एक आदिवासियों का एक ग्रुप है, लोग यहाँ पे आए हैं। ये संगठन लगातार ऐसे खिलाड़ियों की मदद करता आया है। सुजीत मुंडा की भी मदद की थी इन्होंने और लगातार जिस भी खिलाड़ी की आर्थिक स्थिति ये देखते हैं उनके मदद के लिए ज़रूर जाते हैं। तो हम इस संस्था के लोगों से बात करेंगे और पूर्णिमा से भी बात करेंगे। दादा आपसे शुरू करते हैं। दादा ये जो संस्था है लगातार हम देखते रहते हैं, आप लोग ऐसे ज़रूरतमंद खिलाड़ियों के घर जाते हैं, मदद करते हैं, ये संस्था कैसे काम करती है?
ये यह संस्था में जितने भी मतलब एस टी एम्प्लॉई लोग हैं वो लोग महीने में सौ रुपया चंदा करते हैं और उसी में जितना ज़रूरतमंद जैसे लगता है कि पेपर में हम लोग देख लेते हैं या तो वीडियो के माध्यम से हम लोग को जानकारी मिलता है तो उसको हम लोग जितना मतलब आवश्यकता पड़े अभी भी हम लोग इसको देने के लिए हम लोग पैरहन पर माने सबको हम लोग मतलब अपना मैसेज के द्वारा कितना कितना कंट्रीब्यूट करना चाहिए और उसको मदद करना चाहिए।
हम्म। अच्छा। हम्म। अच्छा। हम्म, हम्म।
तो हम लोग जितना भी आदमी लोग आए हैं हम लोग का जो ग्रुप में है उसमें से हम लोग पचपन सौ मतलब ये किए उसके बाद में इसको इकट्ठा करके हम लोग माने दस हज़ार रुपया दिया गया।
अच्छा, संघर्ष की कहानी देखा आपने पूर्णिमा का, क्या लगा संघर्ष की कहानी देख के?
हाँ इसका संघर्ष मतलब जो कहानी देखे उससे तो मतलब अपना मतलब जो रोंगटा है वो खड़ा हो गया।
हम्म।
जो मतलब जितना भी बोला जाए इसका संघर्ष के लिए वो कम है।
बिल्कुल, हम बाकी सदस्यों से भी बात करते हैं। दादा, आपकी संस्था कैसे काम करती है और पूरा नाम क्या है इसका?
ये हमारी संस्था का नाम है S T employee welfare association.
हम्म।
तो ये हम लोगों का एक जो जो भी हम लोग के जो फ्रेंड सर्कल में जो है, जो भी एम्प्लॉय जो है, सेल्फ एम्प्लॉय या फिर गवर्नमेंट एम्प्लॉय या फिर जो भी छोटे मोटे एम्प्लॉयज वर्ग के जो हमारे साथीगण जो है, मिल के हम लोग को महीने का सौ रुपया यानी कि उस अकाउंट में जमा करते हैं और उसी का नाम जो रखा गया S T employee welfare association.
हम्म। हम्म, हम्म। अच्छा। हम्म।
तो इसके माध्यम से हम लोग क्या होता है ना कि हमारे समाज में जो भी इस तरह के जो ज़रूरत जो पड़ती है और ख़ास करके हम लोग जो होता है ना शिक्षा के क्षेत्र में इसको काम करने के लिए ये, ये संस्था का आ, नाम रखे हैं, यानी कि आगे किए हैं। तो इसके माध्यम से हम लोग अब तक आठ लाइब्रेरी को बुक डोनेट कर चुके हैं और उसके बाद भी जो जो भी कहना चाहिए समाज में इस तरह से गरीब पिछड़े जो बच्चे जो है बहुत एक तरीके से क्या कहना चाहिए, बहुत तो गरीबी जो बच्चे हैं वैसे लोगों को हम लोग के नज़र में जो भी आते हैं उसको जितना हो सके हम लोग यथासंभव प्रयास करने का प्रयास हम लोग का ये यही रहता है।
हम्म। अच्छा। हम्म।
और इसी तरीके से हम लोग भी आगे भी इस तरीके से करते रहेंगे और जो भी कहना है समाज के युवा बच्चे जो भी कहना चाहिए, जो भी अपने सफलता की कामयाबी के लिए आगे बढ़ रहे हैं पढ़ाई लिखाई के क्षेत्र में, चाहे खेल कूद के माध्यम से जो भी आगे बढ़ रहे हैं, उन लोगों को हम लोग हमेशा इसी तरह से प्रोत्साहित करते रहेंगे।
हम्म।
धन्यवाद।
पूर्णिमा के लिए क्या कहेंगे दादा?
तो इनके लिए भी हम लोग बहुत शुभकामनाएं देते हैं कि इसी तरह से खेलते रहे, इस तरह से प्रतियोगिता में विजय हासिल करते रहे और हम लोग की तरफ से संस्था की ओर से इनको बहुत बहुत बधाई।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। पूर्णिमा ने आदिवासी समाज का नाम रोशन किया है अखबारों में और अब तो क्या बड़े प्लेटफॉर्म पे इसको सम्मानित किया जा रहा है। क्या कहेंगे, उसके बावजूद स्थिति ये है?
देखिए, सबसे पहले तो हम S T employee welfare association की तरफ से इनके पूरे घर परिवार को धन्यवाद देते हैं।
हम्म।
और जो इनका जो संघर्ष है, कहानी जो है इनका, जो आपके वीडियो के माध्यम से हम लोग देखें, सचमुच में एक इतिहास जो है बहुत गजब का है, है ना। हमको तो लगता है कि जब ये खेलती होगी तो हमको लगता है कि बहुत गजब का देखने की चीज़ है, है ना।
हम्म।
और और भी बच्चे लोगों को प्रेरणा जो है लेने की ज़रूरत है इस बच्ची से।
हम्म।
इस बच्ची में इतना हौस-, हौसला है, इतना हौसला बुलंद है कि हमको लगता है कि लोग लोगों को पंख रहने के बाद भी नहीं उड़ पाते।
हुँ।
लेकिन इनके पास इतनी सारी जो है समस्या है, उसके बाद भी उड़ने के लिए जो है और उड़, उड़ान भर चुकी है।
बिल्कुल।
तो हम लोग चाहेंगे कि ये उड़ान भरते रहे और झारखंड का नाम रोशन करते रहे और यहाँ के जो भी है झारखंड वासियों को इसी सब, इसी तरह अच्छा संदेश देते रहे और बच्चे लोगों को प्रेरणा के रूप में ये रोल मॉडल रहेगी हमेशा।
बिल्कुल, बिल्कुल।
धन्यवाद।
बिल्कुल। दादा क्या कहेंगे, जो आर्थिक परेशानी को लेके बहुत सारे जो खिलाड़ी हैं, हमारे जो बच्चे हैं, वो रुक जाते हैं। लेकिन अ, जैसे पूर्णिमा है लगातार खेलती गई, खेलती गई और अब धीरे-धीरे खेल को देखते हुए अ, लोग जो हैं मदद के हाथ लगातार बढ़ा रहे हैं। क्या कहेंगे उन बच्चों के लिए जो रुक जाते हैं?
वाकई ये बहुत दुख की बात है। यहाँ तो सरकार को ध्यान देना चाहिए, लेकिन ध्यान नहीं दे पा रहे हैं।
हुँ।
ऐसे ऐसे बच्चों को तो आवश्यकता है कि आगे उभार के लाए, लेकिन पता नहीं क्यों यहाँ की सरकार यहाँ के बच्चों को ध्यान नहीं दे पा रही है। और सबसे पहली बात तो मैं बताना चाहूँगा कि यहाँ से गरीबी में भी और वो यहाँ से झारखंड का भी और यहाँ देश का भी नाम रोशन कर रही है।
हुँ।
और इसके लिए मैं तो पूर्णिमा को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ और आगे इसी तरह बढ़ते रहे और जितना सहयोग हो सके तो हम लोग तो करेंगे ही आगे।
हुँ, हुँ। पूर्णिमा मदद के हाथ लगातार बढ़ रहे हैं आपकी तरफ, क्या कहेंगे लोग आपको अब मदद करना चाह रहे हैं, आपसे जुड़ना चाह रहे हैं?
सबसे पहले तो सबको थैंक यू और जोहार। मतलब अभी भी यकीन नहीं हो रहा कि मेरे साथ इतने लोग खड़े हैं।
हुँ।
तो बस यही मन में आ रहा कि गरीबी किसी को रोक नहीं सकता है। उसमें हौसला था, जुनून था, इतना आगे बढ़े, ये सोचे नहीं थे कि मेरे सपोर्ट में इतने लोग खड़े होंगे। बस कुछ करना है ये था। पर अब इतने सारे लोग को देख के बहुत खुशी हो रहा और सबको थैंक यू. ऐसा नहीं है कोई बात नहीं, पर मेरे साथ खड़ा रहे तो ओलंपिक भी मेडल ले आएँगे फिर।
बिल्कुल, कल आप प्रभात खबर द्वारा आज आयोजित अपराजिता सम्मान समारोह में भी गए थे। आप ही बता रहे थे कि लोग फ़ोटो खिंचाने के लिए लाइन लगा रहे थे।
हाँ जी, जी, ये सही है। अभी ऐसा है कि उसमें साइकिल से जाती थी तो कोई पूछता नहीं था मतलब ऐसे कि हाँ, कभी हवा भरने के लिए सोचना पड़ता था। पर अभी जैसे घर से निकल रही हूँ, तो सब मतलब प्राउड से देखते हैं और सब रिस्पेक्ट काफ़ी करते हैं।
हुँ।
और कल जैसे सम्मान समारोह में गए, तो ऐसे तो नॉर्मल फेस में किसी ने देखा नहीं था तो पहचाना नहीं। पर जब अनाउंसमेंट हुआ कि पूर्णिमा लिंडा को सम्मानित के लिए, उसके बाद मैं स्टेज से उतरी नहीं थी और सब मेरे लिए खड़े हो रहे थे कि सिस्टर वो जितने भी है वहाँ के कि हमारे साथ एक फ़ोटो हो जाए और सब हाथ मिलाने के लिए मेरे साथ बस हाथ मिलाने के लिए वो लोग मतलब बहुत एक्साइटेड थे।
उस मोमेंट को कैसे आप बताएँगे?
नहीं, वो बोला भी नहीं जा सकता, सब मेरे को हग कर रहे थे ऐसे कि अरे तुम हमारे यहाँ की बेटी है, अरे तुम सरना की ऐसे बहुत लोग अपने भावुक भी हो रहे थे कि सरना कास्ट से है और बहुत ऐसे लोग थे कि झारखंड का नाम रोशन किया, ये हमारी बेटी है। इसमें कास्ट तो नहीं पर सबका प्यार मिला वहाँ, सबको है और बहुत चाह रहे और कांके का नाम रोशन किया है, ये बहुत बड़ी बात है।
हुँ।
सेवा संस्था के लोग आए हैं, आपको मदद किए हैं, क्या कहेंगे इनके लिए?
जितने भी दादा है, सर जो भी सबको बहुत-बहुत धन्यवाद। इतना इतना सारा प्यार देने के लिए अभी बहुत भावुक अ, बहुत बहुत ज़्यादा भावुक हो रहे हैं, पर सब बस सबको थैंक यू दिल से। थैंक यू. गॉड मतलब भगवान है, ऊपर है, पर मदद करने के लिए जो अपने हाथ भेजे हैं, बस वही है मेरे लिए सब, ये सब वही है।
बिल्कुल बिल्कुल।
Thank you.
भावुक हो रही है पूर्णिमा। माँ है, कैसा लग रहा है माँ, लोग आ रहे हैं, लगातार मुलाकात कर रहे हैं, मदद के हाथ बढ़ा रहे हैं।
आज जितने भी आए हैं, समाज के हो या गैर समाज से के हो, जो भी हमारे आँगन में आए हैं पूर्णिमा लिंडा मेरी बेटी को सहयोग करने के लिए तो मुझे बहुत खुशी प्राप्त हो रही है। मैं चाहूँगी कि ऐसे हाथ बढ़ाने वाले लोगों को इन्हें, इनको भी ऊपर वाला सहयोग दे या सरकार के माध्यम से उन लोगों को सहयोग मिले, ताकि ये अन्य गरीब बच्चों को जो इनके मन में इच्छा है कि हमारे माध्यम से इनको सहयोग मिले, वो अपने हाथ आगे बढ़ा सके। और सबों को जोहार, थैंक यू.
बाबा से भी हम बात कर लेते हैं। ढेर मेहमान मने आए हैं, कैसन लागत हो?
हम्म। बहुत अच्छा लागत है।
हाँ।
हाँ मेहमान देख के रोज आवत है आदमी।
हाँ।
तो अच्छा लगत है हमें के।
अच्छा, जे मने आए हैं मने तन, तनिकुन पैसा कर मदद भी कर हैं, कुछ मदद तो हो जातो एकर से पूर्णिमा कर नहीं?
हम्म। हाँ। हाँ हो तो ज़रूर हो तो।
हम्म।
सब धीरे धीरे हो तो मदद।
हम्म, हम्म। का कहबे जे मने आ हैं मदद दे हैं उमन ले का कहबे?
का कहबे बहुत बहुत धन्यवाद। मैंने सोच के ला यहाँ हमारे।
हम्म। चलिए लगभग सब खुश। कुछ बोलत रही?
नहीं नहीं कुछ नहीं।
हम्म। बाबा थोड़ा बोलते हैं, रोने ही लगते हैं। पंकज, लगातार आप लोग हर ऐसे युवा के पास जा रहे हैं जिनको ज़रूरत है सच में इन पैसों की। पैसे कितने हैं वो मायने नहीं रखते हैं, लेकिन मदद के लिए जब आप उनके आंगन तक पहुंचते हैं तो जैसे पूर्णिमा भी भावुक हो रही है, कैसे खिलाड़ियों को आपने मदद किया है, आगे की संस्था की क्या योजना है?
देखिए, हम लोग जो इस संस्था का जो हम लोग निर्माण किए थे या स्थापना किए थे, वो इसी सोच के साथ किए थे कि जो भी हमारा जो झारखंड में हो, हमारे समाज से जो जो अभी उभर रहे हैं, जो अपने हम कुछ मुकाम पा रहे हैं, वो अगर उनका आर्थिक स्थिति खराब है तो हम उसको इस संस्था के द्वारा सहयोग कर सके, उसी उद्देश्य से ये संस्था बनाया गया है।
हम्म। हम्म।
और हम अभी तक जितना भी हम कर पाए हैं, जो भी हमारा संस्था का जितना हम लोग जमा करते हैं, जो मिल के हमारा जितना भी सदस्य है, तो हम लोग जितना हो सके जो जिनको ज़रूरत होता है उनको सहयोग करते हैं। तो उसी ये दौर पे हमारा जो आपका चैनल से ही हमारे पता चला था कि इन हमारी झारखंड की बेटी है सरना, खासकर हमारा जो समाज की बेटी है, जो इतना अच्छा काम कर रही है, इतना अच्छा मुकाम पे हासिल अभी की है तो उसको सहयोग हमारा ज़रूर करना चाहिए। इसी सोच के साथ हम आज आए हैं और संस्था के द्वारा जो भी हमारा जो भी छोटा ही सहयोग है, मगर वो हम देना चाह रहे हैं ताकि ये आगे अपने जो भी खेल में जो है आगे और बढ़े।
हम्म।
जैसे ये बता रही है कि अगले महीने भी एक कंपटीशन में जा रही हैं तो उनको थोड़ा मदद हो जाए उससे, जो भी उनको ज़रूरत है चीज़ खेल के लिए वो ले सके।
हम्म।
तो यही हमारा काम, ये प्रयास रहेगा।
बिल्कुल। तो मदद की कोई सीमा नहीं है। मदद पाँच रुपए से भी की जा सकती है, मदद सौ रुपए से भी की जा सकती है, मदद मदद होती है और अमाउंट छोटा हो या बड़ा इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन आप जब किसी ऐसे घर में आते हैं, किसी के आंगन तक पहुंचते हैं, ऐसे खिलाड़ियों की जिनकी आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है, तो उनके लिए यही खुशी की बात है कि लोग अब हमसे जुड़ रहे हैं। अमाउंट छोटा या बड़ा इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। फिलहाल संस्था के लोग यहाँ पर हैं, पूर्णिमा यहाँ पे है, पूरे परिवार के लोग यहाँ पे हैं। थोड़ी सी इनको आर्थिक मदद आज की गई है और लगातार ये उम्मीद जताई जा रही है कि लोग धीरे-धीरे आगे इनसे लगातार जुड़ते रहेंगे। हम हैं यहाँ पे, बाकी खबरों के लिए Loktantra19 के साथ बने रहे। अब इस वक्त के लिए जोहार रहेगा।